आज हम लोग बात करने वाले हैं B A part one history honours का पेपर टू। पेपर टू का ये चैप्टर फोर है और चैप्टर फोर का ये भाग तीन है। भाग दो तक बहुत अच्छा से पढ़ ली तो हम लोग पढ़ क्या रहे थे, धर्म युद्ध के बारे में पढ़ रहे थे। भाग दो तक बहुत अच्छा से पढ़ लेते, प्रथम धर्म युद्ध, द्वितीय, तृतीय धर्म युद्ध, ये बारे में सब अच्छा से पढ़ लिए थे और इसके बारे में सब अच्छा से पढ़ लिए। अब इसके देखिए प्रमुख कारण क्या था और प्रमुख परिणाम, क्योंकि एग्जाम में प्रमुख कारण और परिणाम ही पूछे जाते हैं। ये समझने के लिए बस बता दिए थे प्रथम धर्मयुद्ध, द्वितीय, तृतीय, ऐसे धर्मयुद्ध तो बहुत सारे हुए थे, सात से आठ धर्मयुद्ध हुए थे, लेकिन हम लोगों को देखना होता है बस समझना तीन ही धर्मयुद्ध जो महत्वपूर्ण होते हैं, तीन के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। अगर इससे पहले वाला भाग का वीडियो आप नहीं देखे हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, प्लेलिस्ट का वहां देख सकते हैं या प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और इसके बाद हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करेंगे, क्योंकि आपको पता है कि स्पेशल बैच के तहत पढ़ रहे हैं। इसके बाद हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, उसके बाद सब्जेक्टिव क्वेश्चन, और उसके बाद इसी चैप्टर के दो को चैप्टर, चैप्टर थ्री और चैप्टर फोर का मॉडल सेट हम टेलीग्राम ग्रुप में दे देंगे। अगर टेलीग्राम ग्रुप अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। ये हम लोग धर्मयुद्ध के बारे में पढ़ लीजिए। तीन प्रमुख धर्मयुद्ध था, प्रथम धर्मयुद्ध, द्वितीय और तृतीय। लेकिन हम ये बता रहे हैं कि जो धर्मयुद्ध था ये एक हजार पंचानवे से लेकर बारह सौ इक्यानवे ईस्वी तक चला था। लेकिन यहाँ पर तृतीय धर्मयुद्ध की बात करते हैं ग्यारह सौ नवासी से लेकर यानी एटी नाइन, यहाँ से नाइन्टी टू नाइन्टी टू तक चला था, यानी कि बानवे तक चला था। ग्यारह सौ नवासी से लेकर ग्यारह सौ बानवे तक चला था। और यहाँ पर बात कर रहे हैं बारह सौ इक्यानवे, यानी कि अभी सौ साल का अंतर हो रहा है। हम बोल हम यहाँ पर देखिए अब बताए हैं कि धर्म युद्ध इतना दिनों तक चला था, लेकिन हम तृतीय धर्म युद्ध यहीं पर खत्म हो जा रहा था। बाकी आगे क्या हुआ था, सौ साल सौ साल में क्या हुआ था, तो उधर भी आगे भी धर्म युद्ध हो रहा था। तृतीय के बाद चतुर्थ धर्म युद्ध हुआ, पांचवा पांचवा धर्म युद्ध, छठा धर्म युद्ध हुआ, आगे ऐसे ऐसे धर्म युद्ध हो रहा था। लेकिन बात यह था कि वो सभी धर्म युद्ध महत्वपूर्ण नहीं थे, वो छोटे मोटे बस थे, ज्यादा कुछ उसमें नहीं था। तो हमें लगता है समझ में आ गया होगा कि ये बाकी आगे वाला सौ साल आगे तक कैसे धर्म युद्ध चलता रहा। सौ साल आगे जो है वो छोटा छोटा धर्म युद्ध चलता रहा, इसीलिए उसके बारे में हम लोग नहीं समझते हैं। तो बाकी ये तीन को धर्म युद्ध समझ लिए, प्रथम धर्म युद्ध, अब थोड़ा समझ लेते हैं प्रथम धर्म युद्ध, द्वितीय धर्म युद्ध और तृतीय धर्म युद्ध, ये तीनों के बारे में विस्तार से समझ लेते हैं। अब इसके देखिए प्रमुख कारण क्या था कि धर्म युद्ध क्यों हुआ, कुछ तो कारण रहे होंगे ना धर्म युद्ध के, क्या था मुख्य कारण? तो मुख्य कारण क्या हम बताए थे, पहला कारण जो कि जेरूसलम पर ईसाई तथा इस्लाम धर्म का आधिपत्य की चाह। ये दोनों क्या चाह रहे थे, ईसाइयों धर्म चाह रहे थे, ईसाई धर्म वाले कि हमारा जो आधिपत्य कहाँ पर हो, जो जेरूसलम पर हमारा आधिपत्य हो, जो कि वर्तमान इजराइल में, ध्यान रखिएगा जेरूसलम वर्तमान इजराइल में। तो वहां पर ईसाई धर्म वाले भी चाह रहे थे कि हमारा अधिकार हो और इस्लाम धर्म वाले चाह रहे थे हमारा अधिकार हो, तभी तो युद्ध हुआ था। अगर दोनों में से कोई एक ही सिर्फ चाह रहा होता कि हमारा अधिकार हो तो युद्ध नहीं होता।
अब युद्ध क्यों हुआ? क्योंकि ये दोनों चाह रहे थे, ये चाह रहा था कि हमारा, ये ईसाई धर्म वाले चाह रहे थे कि हमारा आधिपत्य और इस्लाम धर्म वाले चाह रहे थे कि हमारा आधिपत्य हो। ये सबसे पहला और प्रमुख कारण था जो कि युद्ध होने का सबसे पहला और प्रमुख कारण था। दोनों धर्मों का पवित्र स्थल वहां पर है, जेरूसलम में दोनों धर्मों का पवित्र स्थल है, इसीलिए दोनों धर्म चाह रहे थे कि हमारा आधिपत्य पूर्ण रूप से हो। और ये दूसरा जो धर्म था इस्लाम धर्म, ये भी चाह रहा था कि हमारा आधिपत्य पूर्ण रूप से हो। ये जो कि पहला और प्रमुख कारण है। दूसरा कारण क्या था? इस्लाम धर्म का यूरोप में फैलाव। अब इस्लाम धर्म का यूरोप में फैलाव हो रहा था, ये भी दूसरा कारण था धर्म युद्ध होने का। पहला तो कारण ये था और दूसरा कारण क्या था? इस्लाम धर्म का फैलाव यूरोप में हो रहा था। अब ये देखिए, अरबों का जब तक अरबों का शासन था, जब तक अरबों का आधिपत्य था जेरूसलम पर, तब तक तो ठीक था। जब आ, जब अरब के जो प्रमुख शासक था मलिक शाह, उसकी मृत्यु होने के बाद ईसाई धर्म के जो भी इधर पोप थे, यूरोप में जो भी पोप थे अलग अलग क्षेत्रों में, जैसे इंग्लैंड में हो गए या अलग अलग इटली, अलग अलग क्षेत्रों में जो पोप थे, उन्होंने यहाँ के राजाओं को, क्षेत्रीय राजा जो भी राजा थे सबको संगठित किया और आक्रमण कहाँ पर करवा दिए? जेरूसलम पर। जेरूसलम पर आक्रमण होने के बाद यहाँ पर प्रथम धर्म युद्ध में आक्रमण होने के बाद इन लोगों का आधिपत्य हो गया। लेकिन यहाँ पर क्या था, इस्लाम धर्म का फैलाव यूरोप में ज्यादा हो रहा था, तो वो राजा भी सोच रहे थे कि पहला बात कि अब आक्रमण करना ही पड़ेगा, नहीं करेंगे तो ये तो जेरूसलम पर अधिकार है, ये लोग आगे भी अधिकार कर सकते हैं, इस्लाम धर्म के जो आगे भी अधिकार यूरोप में हो सकता है, इसीलिए ईसाई धर्म के जो भी राजा थे, ये दूसरा कारण था। दूसरा कारण था जेरूसलम पर आक्रमण होने का, यानी कि धर्म युद्ध होने का। ध्यान रखिएगा कि अगर नहीं आक्रमण करेंगे तो ये आगे भी बढ़ेंगे। तीसरा था यूरोप में अधिकतर देशों में ईसाई धर्म का विस्तार। अब तीसरा कारण क्या था कि इधर तो अरब के क्षेत्र में जो इस्लाम धर्म की प्रमुखता थी, इस्लाम इस्लाम धर्म के बहुत सारे लोग मानने वाले थे, लेकिन उधर यूरोप के तरफ भी ईसाई धर्म का बहुत ज़्यादा फैलाव हो गया। इटली, हंगरी, जर्मनी, फ्रांस, अलग अलग क्षेत्रों में आ, जो इंग्लैंड था, ये अलग अलग क्षेत्रों में ईसाई धर्म का बहुत ज़्यादा मात्रा में प्रभाव था। प्रभाव होने के कारण अधिक सेनाएं संगठित हुई और सेना अधिक संगठित होने के बाद ये लोग जेरूसलम पर आक्रमण कर दिए। अगर ईसाई धर्म एक दो देशों में सिर्फ फैला होता तो क्या ये अरबों से युद्ध करते? नहीं करते। क्यों नहीं करते? क्योंकि अरब अरब जो थे वो बहुत ज़्यादा ताकतवर थे और उनसे युद्ध करने के लिए बहुत ज़्यादा मात्रा में शक्ति चाहिए था, और शक्ति इनको कहाँ से मिला? ये लोग एकजुट हो गए और बहुत सारे देशों में ईसाई धर्म के लोग थे, तभी तो ये अरबों के अरबों से मुकाबला कर पाए। अगर एक या दो देशों में अगर ईसाई धर्म का फैलाव होता ना तो ये धर्म युद्ध होता ही नहीं, ईसाई धर्म वाले आक्रमण ही नहीं करते। क्यों? क्योंकि खुद ही कमजोर होते। लेकिन ईसाई धर्म का बहुत सारे देशों में फैलाव होने के कारण ये लोग क्या हुए, पूरा एकदम झुंड में, पूरा एकदम समूह बनाकर पोपों का जो पोप थे। और एक बात, पोप भी इसका प्रमुख कारण एक और भी था कि पोप क्या कर रहे थे, संगठित कर रहे थे। तो ईसाई धर्म का विस्तार होने के कारण भी धर्म युद्ध हुआ। और तीसरा धर्म ती, और ये चौथा अगर कारण की बात करें तो पोप पोप द्वारा पोप द्वारा पोप द्वारा सभी सभी शासकों को शासकों को एकजुट करना, एकजुट करना। पोप द्वारा सभी शासकों को एकजुट किया गया, एकजुट किया गया तभी तो यहाँ पर धर्म युद्ध हुआ। अगर एकजुट नहीं किया गया होता, ये पोप द्वारा ये नारा दिया गया। क्या नारा दिया गया? पहले बात कि ये क्या किया गया पोप द्वारा, पोप द्वारा ही अलग अलग जगहों पर भाषण दिया गया, सभाएं आयोजित करवाई गई और कहा गया कि जो ईसाई धर्म का पवित्र स्थल है जेरूसलम, उस पर ईसाइयों का अधिकार होना चाहिए। पोप द्वारा ही सबको ये बात बताया गया। तो ये मुख्य रूप से, और ये जो किसान थे, मजदूर थे, ये सबको कौन बताया? ये पोप द्वारा ही सबको ये बात बताया गया कि नहीं, आपको जेरूसलम पर अधिकार करने में सबको मदद करना चाहिए और हमारा अधिकार होना चाहिए। तो मुख्य भूमिका किसकी थी? पोप की थी। क्योंकि इससे पहले सभी जो शासक थे, ईसाई धर्म के सभी शासक आपस में ही लड़ते थे, लेकिन पोप द्वारा ये नारा दिए जाने के बाद सभी शासक आपस में न लड़कर अब क्या करने लगे, ये सब एकजुट होकर और कहाँ पर आक्रमण किए? जेरूसलम पर। ध्यान रखिएगा। तो ये कारण हो गया, चार कारण है धर्म युद्ध के। थोड़ा परिणाम देख लेते हैं, क्या क्या धर्म युद्ध के परिणाम रहे। इसको प्रभाव भी कह सकते हैं, आपको एग्जाम में लिखने में ये सबसे मदद करेगा। प्रभाव, प्रभाव या परिणाम, बात एक ही हुआ, थोड़ा सा अंतर होता है इसके शब्द में, थोड़ा सा अंतर होता है, थोड़ा सा अर्थ में भी अंतर होता है, लेकिन बात एक ही होता है। अब देखिए परिणाम क्या रहा, ईसाई एवं इस्लाम धर्म के बीच तनाव। ध्यान रखिएगा, धर्म युद्ध के परिणाम, धर्म युद्ध के बाद क्या हुआ, जब भी धर्म युद्ध होता था ना, मान लीजिए एक कोई हारता था, ध्यान रखिएगा, पहला पहला में इस्लाम हार गया, फिर दूसरा में क्या हुआ, दूसरा में तुर्क जो थे वो तुर्क यानी कि इस्लाम धर्म मानने वाले वो थोड़ा सा जीत गए, ज्यादा नहीं जीते थे, मतलब जेरूसलम पर तो अधिकार नहीं किए थे लेकिन उसके नजदीक में पहुंच गए थे। फिर तीसरा पर क्या हुआ, तीसरा में तीसरा से पहले ही ग्यारह सौ चौवालीस में ही जो आ, जो शासक था, ये जो मिस्र का शासक था वो इस्लाम धर्म को मानता था, और मिस्र के शासक ने पहले ही आक्रमण कर दिया कहाँ पर, जेरूसलम पर, वो अपना अधिकार कर लिया। फिर तीसरा धर्म युद्ध में ईसाई धर्म के जो संगठित होकर फ्रांस और जर्मनी की सेनाएं आई, लेकिन हार कर यहाँ से चली गई। मतलब जब धर्म युद्ध होता था कोई ना कोई एक हारता था, और जब भी हारेगा तब क्या होता था, उसके बाद क्या परिणाम निकलता था, यानी सबके बाद क्या परिणाम निकला, कुल मान लीजिए तीनों धर्म युद्ध के बाद क्या परिणाम निकला, ईसाई और इस्लाम धर्म के बीच ये तनाव रहा ही, इन दोनों धर्मों के बीच समझौता तो हो गया, संधि हो गया, ठीक है ईसाई धर्म के लोग यहाँ पर आकर अपना जो भी धार्मिक स्थल उसको देख सकते हैं, घूम सकते हैं, लेकिन ये दोनों धर्मों के बीच हमेशा तनाव की स्थिति था ही। अगला क्या इसका परिणाम रहा, इस्लाम धर्म का यूरोप में विस्तार होने लगा। क्यों? क्योंकि इस्लाम धर्म का ही अधिकार था कहाँ पर, जेरूसलम पर, और उसका विस्तार कहाँ पर होने लगा, यूरोप के क्षेत्रों में भी होने लगा उसका विस्तार। अगला, ईसाई धर्म में ईसाई धर्म की एकजुटता, ये धर्म युद्ध होने के कारण ही ईसाई धर्म में एकजुटता हुई। इससे पहले ईसाई धर्म में एकजुटता नहीं थी। ईसाई धर्म के जितने भी देश थे, इंग्लैंड हो गया, इटली हो गया, हंगरी हो गया, फ्रांस हो गया, जर्मनी हो गया, ये सब आपस में ही ये सब आपस में ही लड़ते थे। लेकिन पोप द्वारा इन सबको संगठित किया गया और कहा गया कि आपको संगठित होना है और कहाँ पर आक्रमण करना है, ये आक्रमण करना है जेरूसलम पर, जिसके कारण ईसाई धर्म में एकजुटता आई, सभी शासक एकजुट हुए, क्योंकि इनको धर्म के लिए लड़ना था, आपस में न लड़कर ये लोग एकजुट हुए और एकजुट होकर कहाँ पर आक्रमण कर दिए, ये जेरूसलम पर। ध्यान रखिएगा। तो इसका एक एक धर्म युद्ध के ये भी परिणाम हुआ कि ईसाई धर्म में एकजुटता आई। अगला, पोप की प्रतिष्ठा में वृद्धि हो गई। ईसाई ये धर्म युद्ध के कारण ही पोप के जो पोप होते थे ईसाई धर्म के प्रमुख, उनको वैल्यू मिलने लगा, उनको इज्जत मिलने लगा, शासकों द्वारा उनका बात माने जाने लगा। नहीं तो पोप का कोई ज्यादा बात नहीं मानता था, वैल्यू नहीं देता था। लेकिन धर्म युद्ध होने के कारण सभी लोग किसका बात मानने लगे, पोप का। और सभाएं होती थी तो पोप के बात सुनते थे ध्यान से लोग, तो पोप की प्रतिष्ठा में वृद्धि भी हुई, ध्यान रखिएगा धर्म युद्ध के कारण। धर्म युद्ध, अब ये भी कह सकते हैं कि पुनर्जागरण में भी धर्म युद्ध काफी सहायक रहा। पुनर्जागरण इसी समय न हुआ था, पुनर्जागरण पुनर्जागरण तो ऐसे आ, बात करें दसवीं और ग्यारहवीं शताब्दी से ही शुरू हो गया था, सोलहवीं शताब्दी तक बहुत हुआ था। तो ये पूरब और पश्चिम के बारे में लोग एक दूसरे के बारे में जाने, और परिणाम में ये भी समझ सकते हैं कि पूरब यानी ईसाई धर्म के लोग इधर रहते थे और पश्चिम के तरफ जो थे ये, ये दो एक दूसरे के सभ्यता लोग जाने, क्योंकि समझे, क्योंकि ये ईसाई धर्म वाले जब आक्रमण किए जेरूसलम पर तो वहां पर रहने लगे और समझने लगे कि जेरूसलम में लोग कैसे रहते थे, क्या है, उनके सभ्यता के बारे में भी ये लोग परिचित हुए। तो ये भी एक परिणाम हो सकता है, हो सकता है क्या ये भी एक परिणाम था। और भौगोलिक खोज में भी देखिए, भौगोलिक खोज, अब आप कहेंगे धर्म युद्ध के कारण भौगोलिक खोज कैसे हुए, तो ये लोग एक दूसरे के समझने लगे, जानने लगे और व्यापार में वृद्धि भी हुआ, जिसके कारण भौगोलिक खोज अप्रत्यक्ष कह सकते हैं, प्रत्यक्ष परिणाम तो नहीं था लेकिन अप्रत्यक्ष जरूर था। तो हमें लगता है बहुत अच्छा समझ में आ गया होगा। ये थे कारण, ये थे परिणाम, और ये चैप्टर हो गया खत्म। इसके बाद हम लोग इसका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखेंगे, उसके बाद सब्जेक्टिव क्वेश्चन, उसके बाद मॉडल सेट दिया जाएगा। तो हमें लगता है समझ में आ गया होगा। इसमें कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेश्चन हो, आप कमेंट में पूछ सकते हैं। हमें तक समझ में आ गया होगा।